यश बर्सेज नानी टॉप टेन हाइट्स ग्रॉसिंग मूवी यश की दशवी हाइस्ट ग्रॉसिंग मूवी है लक्की जिसने तीन करोड के बजट से दस करोड का कलेक्शन किया था तो वही नानी की दसवी हाइस्ट ग्रॉसिंग मूवी है भले भले मैकडिवोर जिसने 15 करोड के बजट से 51 करोड का कलेक्शन किया था तो पॉइंट नानी को मिलता है यश की 9 वी हाइस्ट ग्रोसिंग मूवी है ड्रामा जिसने 4 करोड के बजट से 12 करोड का कलेक्शन किया था तो वही नानी की नौवी highest grossing movie है। श्याम शिंग्हा रॉय, जिसने 40 करोड के बजट से 52 करोड का collection किया था, तो point फिर से नानी को मिलता है। यश की आठवीं हाइस्ट ग्रॉसिंग मूवी है। राजा हूली जिसने चार करोड के बजट से तेरह करोड का कलेक्शन किया था, तो वही नानी की आठवीं हाइस्ट ग्रॉसिंग मूवी है। जरसी जिसने 30 करोड के बजट से तिरेपन करोड का कलेक्शन किया था, तो पॉइंट नानी को मिलता है। मिडल क्लास अभी जिसने 25 करोड के बजट से 70 करोड का कलेक्शन किया था तो पॉइंट नानी को मिलता है। तो वही नानी की तीसरी हाइस्ट ग्रोसिंग मूवी है। तो वही नानी की दूसरी हाइस्ट ग्रोसिंग मूवी है। तो पॉइंट फिर से यश को मिलता है। तो टॉप टेन हाइट्स मूवी के मामले में विनर नानी है। इन दोनों में आपका फेवरेट कोन है। वीडियो को लाइक करके कॉमेंट में बता कर जाना और चैनल को सब्क्राइब कर लेना।